तो हेलो गाइस, मैं हूँ रोहित राय और कल आपने NEWS में देखा होगा कि रिलायंस इंडस्ट्रीज ने Future Group के कुछ रिटेल बिजनेस को खरीद लिया है। तो कभी आपने ये सब NEWS के बारे में सोचा है कि ये आपके लाइफ पे कितना ज़्यादा असर करने वाला है? तो चलिए आज बात करते हैं इसी NEWS पे और कोशिश करता हूँ आपको समझाने की कि इसका हमारी ज़िंदगी पे कितना असर पड़ेगा। तो कल यानी 29 अगस्त को रिलायंस इंडस्ट्री ने अनाउंस किया कि Future Group के रिटेल और wholesale बिजनेस को रिलायंस इंडस्ट्री ने 24,713 करोड़ रुपए में खरीद लिया है। अब आप में से कुछ लोग ने Future Group के बारे में सुना ही नहीं होगा कभी, लेकिन आपने Big Bazaar सुना होगा, एफबीबी सुना होगा, सेंट्रल सुना होगा, Foodhall सुना होगा। तो ऐसे बहुत से बिजनेस है Future ग्रुप्स के। तो ये Big Bazaar, FBB, Central, Foodhall के 1800 स्टोर्स हैं 420 शहर में भारत के। तो अब ये सब रिलायंस ने ले लिया है। Future Group के फाउंडर और सीईओ हैं Kishore Biyani और क्रेडिट रेटिंग एजेंसी आईसीआरए ने बताया था कि सितंबर 2019 में Future Group पे 12,778 करोड़ का डेप्ट यानी कर्जा हो गया था। और Future Group ने 2012 में पेंटलून्स रिटेल चेन जो था वो आदित्य बिरला ग्रुप को बेच दिया था। तो अब पेंटलून्स आदित्य बिरला ग्रुप का है, पहले वो Future Group का था। और रिसेंटली अपने 177 स्टोर्स भी बंद कर दिए हैं Future Group ने। तो Future Group कर्जे में तो था ही, ऊपर से आगे कोरोना। अब कोरोना ने अच्छे अच्छे की हालत खराब कर दी है, ये तो पहले से कर्जे में चल रहे थे। तो ये अच्छा डिसीजन है Future Group का कि कुछ बिजनेस बेच के जो पैसे आए उनसे अपने डेब्ट्स क्लियर कर लेंगे और अपने बचे हुए बिजनेस पर फोकस करेंगे। अब बात करते हैं कि इससे हमारी जिंदगी पे क्या असर पड़ने वाला है। तो जहां लॉकडाउन में सारी कंपनियां नुकसान में जा रही है, वही रिलायंस जियो में फेसबुक ने इन्वेस्ट किया, गूगल ने इन्वेस्ट किया, माइक्रोसॉफ्ट ने इन्वेस्ट किया और क्वालकॉम ने इन्वेस्ट किया। और हमारे यहाँ सब इस पे ताली बजा रहे हैं कि लॉकडाउन में जहाँ सारे देश की अर्थव्यवस्था गिर गई है, वहीं भारत में दूसरे देशों से पैसा आ रहा है। लेकिन आप समझिए, रिलायंस जियो भारत के टेलीकॉम मार्केट का 31% शेयर है रिलायंस का। और आपको मालूम ही है कि वोडाफोन और आइडिया पे लगभग 1.2 ट्रिलियन का कर्जा है, तो वो ज़्यादा दिन मार्केट में और सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। मतलब थोड़े दिन में रिलायंस जियो का टेलीकॉम मार्केट में 50% का शेयर हो जाएगा। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट, तो माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी है और वो जियो के साथ क्लाउड कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करने वाली है। उसके बाद गूगल, तो गूगल के पास मोबाइल है, एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म है, पेमेंट सिस्टम है और सर्च इंजन है। उसके बाद फेसबुक, तो फेसबुक के पास लोगों का डेटा है और सबसे बड़ी बात उसके पास बहुत बड़ा सोशल नेटवर्क है। उसके बाद अगर बात करें क्वालकॉम की, तो क्वालकॉम 5G टेक्नोलॉजी की एक बड़ी कंपनी है। तो ये सारी बड़ी कंपनियां एक साथ आ गई हैं। और गोल्डमैन सैक के एक रिपोर्ट के अनुसार रिलायंस जियो 2025 तक मार्केट में एक सुपर ऐप लेके आएगा, ये सब कंपनी की मदद से।
जिससे ई रिटेल मार्केट का 35 परसेंट हिस्सा रिलायंस जियो के पास होगा। ई रिटेल मार्केट मतलब जो हम ऑनलाइन सामान खरीदते हैं, तो ई रिटेल मार्केट का 35 परसेंट हिस्सा रिलायंस जियो के पास होगा और डिजिटल पेमेंट का 50 परसेंट हिस्सा भी रिलायंस जियो का होगा पूरे मार्केट का। तो मार्केट में किसी कंपनी का इतना बड़ा हिस्सा होना, इसका मतलब आप समझ रहे हैं, रिलायंस मोनोपोली यानी एकाधिकार ला रहा है मार्केट में। अब इसको मैं बहुत आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूँ। अब जैसे आपके घर के बाहर दस दुकान है, तो आपको कोई दुकानदार कोई सामान महंगा दे रहा है या अच्छा नहीं दे रहा है, तब आप क्या करते हैं, दूसरे दुकान पे जाके सामान खरीद लेते हैं, क्योंकि आपके पास ऑप्शन होता है। लेकिन आपके शहर में एक ही बड़ा व्यापारी है और उसी के सारे दुकान हैं, तब वो अगर आपको कोई सामान महंगा देगा तब आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होगा उससे खरीदने के अलावा। तो ऐसे ही रिलायंस भी अपनी मोनोपोली ला रहा है मार्केट में, और मार्केट में ऐसा कुछ ना हो इसके लिए भारत में 2002 में लाया गया था कंपटीशन कमीशन, जो ध्यान देता है मार्केट में कि कोई मोनोपोली ना लाए, मार्केट में कंपटीशन बनी रहे, क्योंकि जब तक मार्केट में कंपटीशन बनी रहेगी तभी तक ग्राहक को सही चीज सही दाम पे मिलेगी। लेकिन इस मोनोपोली के बारे में ना ही कंपटीशन कमीशन बात कर रहा है, ना ही कोई नेता बात कर रहा है और ना ही कोई NEWS चैनल बात कर रहा है। NEWS चैनल बस लगे पड़े हैं जस्टिस फॉर सुशांत के पीछे। भाई हमें भी जस्टिस चाहिए सुशांत के लिए। मैं तो बोलता हूँ बस सुशांत ही नहीं, हर एक इंसान को जस्टिस मिलना चाहिए। लेकिन आप जस्टिस के पीछे इस तरह से पड़े हो कि मार्केट और देश में क्या चल रहा है उस पर कोई आवाज़ ही नहीं उठा रहा है। और आपको बता दूं कि फेसबुक, गूगल, Amazon पे अमेरिका में इंक्वायरी चालू है इसी चीज़ को लेके। ये मोनोपोली क्रिएट कर रहे हैं और लोगों के डेटा का मिसयूज कर रहे हैं। इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट में 2001 में अपनी मोनोपोली स्टार्ट कर दिया था कंप्यूटर मार्केट में, तब अमेरिका में इस पे एक्शन लिया गया था और 2012 तक केस चला था और फिर माइक्रोसॉफ्ट को इसके लिए पेनल्टी भी भरना पड़ा था। और अभी वापस अमेरिका में फेसबुक, गूगल और Amazon पे इंक्वायरी चालू कर दिया है। और भारत में भी कंपटीशन कमीशन ने 2012 में 11 सीमेंट कंपनियों पे एक्शन लिया था जब उन्होंने मार्केट में मोनोपोली लाने की कोशिश किया था। लेकिन अब जब रिलायंस जियो वही सेम चीज कर रहा है तो यहाँ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो दुनियादारी समझने में हेल्प करेगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, आपसे लेता हूँ विदा, धन्यवाद।